इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC AMC के Q1 के result को लेके उसके पहले disclaimer check कर लीजे काफी important हो जाता है disclaimer को check करना अगर अभी तक आपने disclaimer को check नहीं किया है तो disclaimer check करना काफी important हो जाता है बात करते है HDFC AMC के Q1 को result के लेके वीडियो पसंद हो तो like कर देजिए share कर देजिए चानल को subscribe कर देजिए इसके बाद हम लाइंग आके detail में भी चर्चा करेंगे शायद तो आप उसके लिए भी चानल को subscribe करके रख सकते हो बात करें तो dividend की तो मुझे को dividend दिखनी रहा है तो ठीक है और हम check करते है इनके data सारे रूपीज इन करोड़ में आते वे देखने को मिल रहे है financial result तो यह रहे है सारे figures रूपीज इन करोड़ में आते वे आपको देखने को मिल रहे है data की बात करें तो सबसे पहले अगर हम check करें total income की तो 607 करोड last quarter 545 last year 491 तो Y&Y भी growth है Q&Q भी growth आते वे आपको देखने को मिल रहे है expenses in line रहते वे देखने को मिल रहे है तो जस प्रकार से company का profit बढ़ा है उसी प्रकार से company का expense भी बढ़ता हुआ देखने को हलका बहुत मिल सकते है बात करें net profit for the period की तो profit after tax की BAT की बात करें तो profit after tax जो आया है 345 करोड का आया है last quarter 316 करोड था last year 302 करोड था तो Y&Y भी growth है Q&Q भी growth है EPS की बात करें तो earning per share जो है 14.20 से 16.22 का हो गया उसमें भी growth आती भी दिखने को मिल रहे हैं 14.84 से 16.22 result अच्छे आये हैं किसी के पास है long term के लिए definitely बने रह सकते हैं मेरा favorite one of my favorite share है इसके लिए माच चेक के लिए मैं कोई register advisor नहीं हूँ तो जो भी आप ट्रेल होगे आपके advisor चांसर करके ही लीजेगा नान्या बात